नमस्कार, स्वागत है आपका प्राइम टीवी पर श्वेता के साथ में। आप देख रहे हैं प्रोग्राम Health Mantra, जिसमें हर बार हम एक नए टॉपिक पर बात करते हैं। ऐसे ही आज हम Bronchitis पर बात करने वाले हैं, जिसके लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं drsudhakar सिंह, जो कि एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं। तो आइए सीधे बात करते हैं drsudhakar सिंह से। सर, आपका हमारे प्राइम टीवी के शो Health Mantra में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
सर, हम लोग हमेशा एक नए टॉपिक पे बात करते हैं Health Mantra से रिलेटेड, क्योंकि because लोगों को बीमारियों के बारे में जानकारी तो होती है, लेकिन बहुत पूरी जानकारी ना होने की वजह से वो ढंग से सही तरीके से इलाज नहीं कर पाते हैं। तो आज हम Bronchitis पर आपसे जानना चाहेंगे। तो सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि Bronchitis होता क्या है?
Bronchitis बेसिकली जो हमारा श्वसन तंत्र है, तो स्वतंत्र श्वसन तंत्र जो होता है उसका part larynx, trachea, then bronchus होते हैं, major bronchus and minor bronchus. तो ब्रांकस के अंदर जब सूजन आती है किन्हीं कारणों से, तो उस स्थिति को Bronchitis कहते हैं।
तो अभी तो आपने हमें Bronchitis की डेफिनेशन आपने बताई थी कि Bronchitis होता क्या है, क्या कारण होता है Bronchitis होने का?
Bronchitis होने के बहुत सारे कारण हैं। अगर एक्यूट Bronchitis की बात करें तो ज़्यादातर ये वायरल कारणों से होता है। पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस होता है, आरएसवी वायरस होता है और एडिनो वायरसेस होते हैं, सीएमवी साइटोमेगालो वायरस होते हैं। तो मल्टीपल वायरसेस के वजह से होता है। और जहाँ तक क्रॉनिक Bronchitis की बात करें तो क्रॉनिक Bronchitis ज़्यादातर ओल्ड एज के मरीजों में होता है, जो ज़्यादातर स्मोकर्स होते हैं उनके अंदर होता है। स्मोक के वजह से एपिथेलियम डैमेज होता है, जिसके वजह से ये सारी समस्या होती है।
अच्छा डॉक्टर, हमें आप इनके कुछ लक्षण भी बताइए कि किस तरीके से हम इनको जज कर पाएँ ताकि समय रहते हम इस बीमारी का इलाज कर पाएँ।
जब कभी एक्यूट Bronchitis होती है, स्पेशली वायरल जो हम कह रहे हैं, ज़्यादातर बच्चों में होता है और या यंग्स में होता है। उसमें पहले सर्दी जुकाम के लक्षण आते हैं, बाद में अचानक से काफ़ी ज़्यादा ब्रेसी कफ आने लगता है, जिसे हम आम भाषा में कुत्तों वाली खांसी कहते हैं।
तो उस टाइप का कफ आता है। और म्यूकस सिक्रेशन जब एयरवेज में होता है तो उसके वजह से म्यूकस ऑब्स्ट्रक्ट करता है एयरवेज को, जिसके वजह से सांस लेने में दिक्कतें बढ़ सकती हैं। और जहाँ तक क्रॉनिक Bronchitis की बात करें तो जैसा मैंने पहले बताया कि ये ज़्यादातर स्मोक करने वालों के वजह से होता है और उसके वजह से अदर कॉम्प्लिकेशन होते हैं, सीओपीडी, ये सारी चीज़ें होती हैं।
बाकी सर, जैसे आपने अभी बोला कि ये जो खांसी जुकाम जैसी चीज़ें होती हैं और बहुत सूखी खांसी या जो भी आपने डिफाइन किया कि उसको हम एक कुत्तों वाली खांसी का नाम दिया जाता है, क्या अलग है Bronchitis और जो सर्दी जुकाम है उसमें अगर हम डिफ्रेंशिएट करें, क्योंकि हमें एक लक्षण सही तरीके से पहचानना है कि ये Bronchitis है या आम खांसी जुकाम है, तो हम कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे कि ये Bronchitis वाला सिम्टम है और ये आम खांसी जुकाम वाला है?
शुरुआती दौर में तो पहचानना थोड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि ज़्यादातर राइनाइटिस जब होती है वायरल तो उसमें भी सर्दी जुकाम, गले में खराश हल्का होता है, हल्का फीवर होता है। बट जैसे इसमें पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस से इन्फेक्शन जब होता है Bronchitis में, तो ये इन्फेक्शन एक्सटेंड करके ब्रांकस में, जैसा मैंने कहा ना, ब्रांकस में पहुंच जाता है और वहाँ पे स्वेलिंग करता है। तो वहाँ पे ये ड्राई कफ, एक specific peculiar type of cough, brassy cough start करता है, जिसके वजह से प्रॉब्लम होती है।
तो सर, ये Bronchitis का पता लगाने के लिए क्या कुछ विशेष प्रकार के टेस्ट भी किए जाते हैं जिससे हमें आ, फाइनल ये होता है कि हाँ ये Bronchitis है?
एक्यूट Bronchitis जो वायरल कारणों से होती है ज़्यादातर तो वो क्लिनिकल डायग्नोसिस होती है और बाकी जांच के तौर पे हम उसे चेस्ट एक्सरे करा सकते हैं बाकी चीज़ों को एक्सक्लूड करने के लिए, और बाकी रूटीन इन्वेस्टिगेशन जो ब्लड के होते हैं वो करा सकते हैं। ज़्यादातर डायग्नोसिस इसकी क्लिनिकल होती है। और जहाँ तक क्रॉनिक Bronchitis की बात करें तो उसमें भी क्लिनिकल ही ज़्यादातर डायग्नोसिस होती है, बट उसमें और जांचें, एक्सरे हेल्पफुल होता है और ब्लड की जांचें भी महत्वपूर्ण होती है, और हिस्ट्री स्पेशली जो स्मोकिंग की हिस्ट्री है और एज फैक्टर है वो काफ़ी मददगार होता है डायग्नोस करने में।
जी डॉक्टर, आपने वैसे हमें प्रकार भी बता दिए हैं कितने टाइप्स के Bronchitis होते हैं और उसको एक्सप्लेन भी आपने किया है। तो इन दोनों Bronchitis का जो भी है लक्षण, मतलब दोनों का एक ही से तरीके से Symptoms होता है या कुछ और, मतलब कि एक क्रॉनिक में अलग होता है और उसमें अलग होता है?
ज़्यादातर एक्यूट Bronchitis जो होती है वायरल कारणों से, उसमें ज़्यादातर केसेस तो अपने आप ठीक हो जाते हैं, सेल्फ लिमिटिंग होते हैं, और चाइल्डहुड एज में होता है या यंग्स में होता है, और इसमें सांस फूलने की बीमारी समस्या हो सकती है, लेकिन सीवियर केसेस में, मॉडरेट केसेस में हो सकती है। बट सीओपीडी जो होता है, क्रॉनिक Bronchitis सीओपीडी काज करता है, ज़्यादातर वो ओल्ड एज के मरीजों में होता है, जो क्रॉनिक स्मोकर्स हैं तो उनमें होता है, उनमें सांस फूलने की समस्या ज़्यादा प्रोमिनेंट होती है।
डॉक्टर, आपने जैसे खांसी जुकाम एंड सांस फूलने वाली बात जो बताई है, वो आजकल जो अभी 2020 से कोविड का दौर चला है, कोविड के टाइम पे भी ये सिम्टम देने देखे जाते हैं। तो अगर जैसे अभी हमने पहले bronchitis और आम खांसी जुकाम को कंपेयर किया था, वैसे ही अगर हम कोविड एंड bronchitis को कंपेयर करें तो इसमें क्या अंतर है कोविड के दौरान और इसमें, और ये किस तरह से देखे जाते हैं?
कोविड से जहाँ तक कंपेरिजन का सवाल है, कोविड की पैथोलॉजी अलग होती है, डिफरेंट होती है। कोविड में लंग्स पेरेंकाइमा इन्वॉल्व होता है, एआरडीएस होता है, और जबकि bronchitis में टिपिकली केवल ब्रांकस एयरवेज जो हैं, मेजर ब्रांकस, माइनर ब्रांकस, ये इन्वॉल्वमेंट होती है, वहाँ पे सूजन होता है। तो दोनों में डिफरेंस है।
बाकी सर ये है कि जैसे डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए, पर्सन ये डिसाइड नहीं कर पाता है कि हमें डॉक्टर के पास कब जाएं, किस टाइम पे। तो एक हर चीज़ की एक डेडलाइन होती है कि उस टाइम पीरियड में हमें डॉक्टर के पास हर हाल में चले जाना चाहिए, अदरवाइज़ हमें और दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो वो कौन सा टाइम पीरियड है कि हम समय रहते हम डॉक्टर को दिखाएं?
यूजली जो एक्यूट bronchitis होती है, स्पेशली वायरल कारणों से, उसमें शुरू में सर्दी जुकाम होता है, हल्का बुखार होता है, तो कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं होती। आ, लेकिन बाद में जैसे जैसे डिजीज़ प्रोग्रेस करती है, करीब छः सात दिन आठ दिन जब बीतने को होते हैं, तो उसकी खांसी बढ़ती जाती है और सांस लेने में तकलीफ़ अगर बढ़े स्पेशली, तो डॉक्टर से मिल लेना चाहिए। और जहाँ तक क्रॉनिक bronchitis में आ, बात की जाए इसकी, तो वो ज़रूरी है, सीओपीडी का मरीज है तो उसको रेगुलर डॉक्टर के टच में रहना चाहिए। और स्मोकिंग जो कर रहे हैं वो सब के बारे में ऑलरेडी डॉक्टर बता देंगे कि स्मोकिंग करने की ज़रूरत नहीं है और उसको उससे बचना चाहिए।
और अगर हम इसके ट्रीटमेंट पे बात करते हैं तो क्या ट्रीटमेंट होता है bronchitis के लिए?
एक्यूट bronchitis सेल्फ लिमिटिंग होती है ज़्यादातर, बट सीवियर केसेस में, मॉडरेट केस है, सीवियर केस है जिसमें सांस की दिक्कत है, ऑक्सीजन घट रहा है शरीर में, सेचुरेशन घट रहा है, सांस लेने में दिक्कत है, तो उस कंडीशन में फिर मॉडरेट और सीवियर केस में भर्ती भी करना पड़ता है मरीज़ को। भर्ती करके ऑक्सीजन है, हाइड्रेशन मेंटेन करना है और बाकी इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस को मैनेज करना है और सेचुरेशन को ध्यान देना है। और इसी तरीके से क्रॉनिक bronchitis जो सीओपीडी के मरीज होते हैं उनमें रेगुलर ओपीडी बेसिस पे तो काम हो जाता है, लेकिन कभी-कभी सीरियस कंडीशन आती है जब ऑक्सीजन लेवल घटने लगता है तो उनको भी भर्ती करना पड़ता है। और कभी-कभी कॉम्प्लिकेशन होता है, एटलेक्सिस हो जाता है, पस फॉर्मेशन होने लगता है, तो उस कंडीशन में उसका ट्रीटमेंट अलग तरीके से होता है।
और इसका ट्रीटमेंट जो है कितना टाइम लग जाता है इसको सही होने में, क्योंकि एक bronchitis पेशेंट जो सफ़र कर रहा है तो उस दौरान मतलब जैसे होता है ना वायरल फीवर के लिए एक हफ्ते का वक्त लगता है और कोविड के लिए चौदह दिन या उन्नीस दिन, अट्ठारह दिन ऐसे बताया जाता है, तो इसका भी एक कोई टाइम होगा, तो कितना टाइम पीरियड लेता है मरीज सही होने में?
यूजली एक्यूट Bronchitis जो वायरल कारण से है उसका तो ज़्यादातर सात से चौदह दिन के बीच का रहता है, वो अपने आप उसके बाद ठीक हो जाता है। अगर ज़रूरत पड़ा भर्ती करने का, कॉम्प्लिकेशन है तो थोड़ा वक्त और लग सकता है, ज़्यादातर सात से चौदह दिन के अंदर ठीक हो जाते हैं। बट क्रॉनिक Bronchitis लंबा चलता है, वो पूरी तरह ठीक नहीं होता, चूँकि जो रेस्पिरेटरी एपिथेलियम के सीलिया हैं वो डैमेज हो चुके होते हैं, तो वो फिर बलगम को बाहर नहीं निकाल पाते, तो इस वजह से कॉम्प्लिकेशन होते हैं। उसमें निमोनिया बनने का खतरा रहता है, पस बनने का खतरा रहता है, एटलेक्सिस होने का खतरा रहता है, तो वो अलग कॉम्प्लिकेशन, वो ख़त्म नहीं होता, वो फॉलोअप में ट्रीटमेंट चलता ही रहता है।
तो डॉक्टर क्या मतलब इसके ट्रीटमेंट के लिए क्या कभी ऑपरेशन की नौबत भी आ सकती है?
स्पेशली क्रॉनिक Bronchitis में कभी-कभी लंग का कुछ पार्ट रिसेस, रिसेक्शन करना पड़ सकता है, थोरेकाटमी करनी पड़ सकती है ज़रूरत के हिसाब से। बट अगर प्रॉपर तरीके से फॉलोअप लें, इलाज लें, तो इसकी ज़रूरत न के बराबर पड़ेगी।
जी, और क्या इससे जान जाने का खतरा भी होता है?
जान जाने का खतरा बहुत ही सीवियर कंडीशन में होगा, जब आप बिल्कुल इग्नोर करेंगे बीमारी को, कॉम्प्लिकेशन बढ़ता जाएगा तब। अदरवाइज अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट ले रहे हैं, फॉलोअप में हैं डॉक्टर के, चेस्ट फिजिशियन के, तो फिर ऐसी कोई जान की प्रॉब्लम नहीं आएगी।
बाकी सर ये है कि जैसे अगर हमने टाइम रहते डॉक्टर से अगर कंसर्न नहीं किया तो इनके अलावा भी क्या कुछ और बीमारियाँ भी क्रिएट हो सकती हैं, कुछ और तरीके की, जैसे जैसे खांसी जुकाम की बात है, जैसे अस्थमा जैसा, या कुछ और कि लंग में प्रॉब्लम हो जाए, या कुछ और कोई और बड़ी बीमारी भी क्या इसकी वजह से क्रिएट हो सकती है?
अस्थमा एक अलग प्रॉब्लम है, बट हाँ कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। जैसा मैंने बताया कि ऑब्स्ट्रक्टिव लंग डिजीज़ होता है, तो उसमें पस कलेक्शन होगा तो निमोनिया बन सकता है, और सपुरेटिव लंग डिजीज़ होने पर क्रॉनिक Bronchitis में एटलेक्सिस हो सकते हो सकती है, पल्मोनरी इफ्यूजन हो सकता है, पायोथोरेक्स हो सकता है, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं अगर लापरवाही की जाए तो।
और क्या डॉक्टर ये Bronchitis जैसे कोविड एक छुआछूत जैसी बीमारी है कि उसके संपर्क में आते हैं तो उसको भी कोविड हो जाता है, तो क्या Bronchitis जैसा भी बीमारी भी ऐसी है कि अगर हम किसी ऐसे पेशेंट के संपर्क में आते हैं जिसे Bronchitis है तो क्या उस पर्सन को भी ये बीमारी हो सकती है?
एक्यूट Bronchitis चूँकि इन्फेक्टिव डिजीज़ है, वायरल इन्फेक्टिव डिजीज़ है, तो डेफिनेटली ये ड्रॉपलेट के थ्रू फैलता है। जब हम किसी के पास बैठ के बातचीत करते हैं तो हमारे नाक मुंह से ड्रॉपलेट निकलते हैं जो फैला सकते हैं। बट जहाँ तक क्रॉनिक Bronchitis की बात करें, ज़्यादातर जो सीओपीडी का मसला है, तो उसमें ऐसा इन्फेक्शन पहुँचने का चांस नहीं रहता, वो अलग एंटिटी है।
और डॉक्टर ये है bronchitis पेशेंट को ध्यान देने योग्य क्या बातें हैं, क्या चीज़ किन बातों पर खास ध्यान दिया जाता है? जैसे अगर हम बातों की बात करें एंड खाने पीने की बात करें तो किन चीज़ों का खान पान में क्या चीज़ विशेष ध्यान देना पड़ता है और किन चीज़ों से परहेज़ करना पड़ता है?
स्पेशली बच्चों के एज में जब ये बीमारी होती है एक्यूट Bronchitis, तो उसमें ज़्यादातर ये देखा जाता है कि ऑनसेट बच्चों का बीमारी का तभी होता है जब वो कोई ठंडी चीज़ खाते हैं, जैसे आइसक्रीम खा लिया, ठंडा पानी पी लिया या आ, कोई ठंडी चीज़ पी ली, ड्रिंक कोल्ड ड्रिंक पी लिया, और उस स्थिति में उससे बचना चाहिए। जहाँ तक क्रॉनिक Bronchitis की बात करें तो उसमें जैसा मैंने पहले भी बताया कि स्मोकिंग एक सबसे बड़ा फैक्टर है। स्मोक करने से बचना चाहिए किसी को भी, क्योंकि स्मोक करेंगे आप लगभग 10 साल 15 साल बाद आपके एपिथेलिया डैमेज हो जाएंगे, सिलिया डैमेज हो जाएंगे, फिर आप सीओपीडी के शिकार हो जाएंगे। वो परसिस्टेंट Bronchitis बनी रहेगी, आपको परेशानी होती रहेगी।
जी, और डॉक्टर ये है कि किस एज ग्रुप के लोगों को ये ज़्यादा अफेक्ट करता है? आप चिल्ड्रंस की बात कर रहे हैं या यंगस्टर्स की बात कर रहे हैं या ओल्ड एज में, तो ये किसको ज़्यादा अफेक्ट करता है?
जैसा मैंने बताया एक्यूट Bronchitis जो कि वायरल इन्फेक्शन है, ज़्यादातर चाइल्डहुड एज में लेस देन फाइव ईयर्स एज में होता है और बाकी यंगस्टर्स को भी होता है, लेकिन यूजली रिजॉल्व हो जाता है। और क्रॉनिक Bronchitis ज़्यादातर पचपन साठ की एज के बाद के लोगों को होता है, जो स्मोकर्स हैं या बीड़ी सिगरेट पीते हैं उनको ऐसा होता है।
बाकी ये है कि सर जैसे हर बीमारी के लिए कुछ घरेलू उपाय भी होते हैं, क्योंकि आम जो खांसी जुकाम जब शुरू होता है तो कुछ काढ़ा वाला प्रोसेस होता है एंड नाक में कि आप हल्दी वाला दूध पीजिए या इस तरीके से, तो क्या Bronchitis के लिए भी क्या कुछ घरेलू उपाय हैं और वो अगर हैं तो वो कितने कारगर होते हैं इसके लिए?
किसी भी वायरल इन्फेक्शन को फाइट करने के लिए हमारी अपनी नेचुरल इम्यूनिटी होती है और उसमें जहाँ तक घरेलू रेमेडीज़ की बात करें, काढ़ा है, तुलसी है, ये सारी चीज़ें डेफिनेटली कुछ ना कुछ मदद करती हैं, बट मेडिकली प्रूवन नहीं है, हमारे एलोपैथिक सिस्टम के द्वारा प्रूवन नहीं है। अब फर्दर उसमें स्टडी की ज़रूरत है, बट डेफिनेटली कुछ तो इम्प्रूवमेंट होता है इन रेमेडीज़ से। तो ज़्यादातर वायरल इन्फेक्शन को फाइट करने में मददगार होता है, ले सकते हैं उस, उस मददगार होगा।
डॉक्टर अगर हम वैसे ही मेडिसिन में अगर हम कंपेयर करें एलोपैथी, होम्योपैथी एंड आयुर्वेदा, तो क्या है बेहतर विकल्प? मतलब ये है कि बेहतर विकल्प भी हमें चाहिए और ऊपर से ये भी है कि किन के लिए ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि बच्चों को एक बच्चों को हार्ड मेडिसिन नहीं दे सकते हैं क्योंकि इन सब चीज़ों की बहुत हार्ड मेडिसिन होती हैं, उनके लिए यंगस्टर्स के लिए एंड ओल्ड पीपल्स के लिए तो क्या बेहतर विकल्प है, क्या उन लोग के लिए सही रहेगा?
बच्चों को जैसे वायरल इन्फेक्शन से बचाना है तो आपको ठंड से बचाना है, ठंडी चीज़ें खाने पीने से बचाना है जिससे ऑनसेट ना हो। अगर हो भी गया तो उसको जैसे बताया कि रेमडीज़ में काढ़ा और ये सब चीज़ें घरेलू रेमडीज़ दे सकते हैं। और दवाइयों के तौर पे वायरल डिजीज़ में किसी प्रकार की मेडिसिन, एलोपैथिक मेडिसिन की कोई ज़रूरत नहीं होती है। ये सेल्फ लिमिटिंग होती है, अपने आप ठीक हो जाती है। अगर किसी को कॉम्प्लिकेशन होता है, ऑब्स्ट्रक्टिव एयरवे डिजीज़ में तब्दील हो जाता है, मॉडरेट सीवियर, तो उस कंडीशन में भर्ती करके हम ऑक्सीजन दे सकते हैं, सपोर्ट सिस्टम पे रख सकते हैं। बहुत सीवियर हुआ तो वेंटिलेटर तक की ज़रूरत पड़ सकती है।
बाकी डॉक्टर ये है कि जैसे मेडिसिन हर एक को पता होती है, जैसे आप आम जो पर्सन है वो अधिकतर क्या होता है ना आजकल कि आप न- कोई बीमारी पता चलती है तो लोग नेट पे रिसर्च करके या किसी सहयोगी ने बता दिया कि आप ये वाली मेडिसिन खा लीजिए और इस मेडिसिन से आपका सही हो जाएगा, तो क्या वो सही है कि किसी के नेट पे रिसर्च करके हम ले सकते हैं और जो लोगों ने बताया उस पर ले सकते हैं, या डॉक्टर से कंसर्न करके ही खाएं हम मेडिसिन?
बिल्कुल नहीं, नेट के माध्यम से देख करके आप अपने स्तर पे इलाज बिल्कुल ना करें, उसके लिए उचित डॉक्टर से सलाह लें।
बाकी सर ये है कि ये जो bronchitis बीमारी है ये क्या एक सीजनली होती है या किसी भी सीज़न में हो जाती है?
ज़्यादातर एक्यूट bronchitis, जैसा कि वायरल डिजीज़ें ज़्यादातर बदलते क्लाइमेट में ऑनसेट होता है इनका, जैसे बारिश के बाद ठंड का ऑनसेट हो रहा है तब ऐसा होता है, तो डेफिनेटली ये सीजनल होता है, जब सीजन चेंज होता है तब होता है। जहाँ तक क्रॉनिक bronchitis का सवाल है, उसका सीजन से ज़्यादा कोई लेना देना नहीं, क्योंकि वो एपिथेलियम डैमेज होने के बाद स्मोकिंग से रिलेटेड मसला है।
बाकी डॉक्टर ये है कि bronchitis से ठीक हुए पेशेंट को क्या दोबारा से bronchitis हो सकता है?
बिल्कुल, अगर एक्यूट bronchitis है तो रिकरेंट वायरल इन्फेक्शन हो सकते हैं।
बाकी ये है कि जैसा सर ये कहा जाता है, क्योंकि इसके Symptoms काफ़ी हद तक कोविड जैसे मिले हैं, तो कोविड से भी जब पर्सन रिकवर करता है तो उसमें एक वीकनेस आ जाती है, तो क्या bronchitis से रिकवर होने के बाद उसमें भी ऐसी ही Symptoms देखे जाते हैं? क्या उसके बाद पेशेंट को वीकनेस फील होती है?
ज़्यादातर जब वो कोई भी वायरल इन्फेक्शन होता है तो उसमें एक डिजीज़ का अपना फेज होता है, जैसे प्री क्लिनिकल फेज होता है, क्लिनिकल फेज होता है, पोस्ट क्लिनिकल फेज होता है। तो पोस्ट क्लिनिकल फेज रिकवर करने के बाद पेशेंट नॉर्मल हो जाता है, उसको ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, अनटिल अनलेस कोई बड़ा मेजर कॉम्प्लिकेशन हुआ हो। और क्रॉनिक bronchitis की बात करें तो वो ऑलरेडी मरीज ऐसा होता है, उसको कॉम्प्लिकेशन में ही होता है, तो उसको तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम रहती है। लेकिन कोविड जैसा नहीं होता, वो लॉन्ग टर्म होता है।
तो सर कितना टाइम लग जाता है इसको रिकवर होने में, कि जो सही होने के बाद जो ये प्रॉब्लम होती है तो कितना टाइम पीरियड ले लेता है एकदम परफेक्ट, एकदम हेल्दी होने में?
जैसा मैंने बताया, एक्यूट bronchitis ज़्यादातर सात से चौदह दिन में ठीक हो, हो जाता है।
और जहाँ तक क्रॉनिक Bronchitis का सवाल है, वो मरीज़ कभी भी पूरी तरह ठीक नहीं होता है, उसको रेगुलर मेडिसिन पे फॉलोअप में रहना होता है।
जी, तो मतलब ये है कि bronchitis से ठीक हुआ पेशेंट को फॉरएवर मेडिसिन यूज़ करना रहता है।
स्पेशली क्रॉनिक Bronchitis मरीज़ को, एक्यूट Bronchitis वाले मरीज़ को नहीं।
क्रॉनिकली। तो वो कितने टाइम पीरियड तक सर वो मेडिसिन चलेगी? आ, मतलब आ, पूरा life time चलेगा या कुछ time एक, एक साल या दो साल बाद बंद कर सकते हैं?
तो follow up yes till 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 end या
Till end. ओके। बाकी सर Bronchitis से ठीक होने के बाद और क्या-क्या बातों का ध्यान रखना पड़ता है उस पेशेंट को?
स्पेशली जो क्रॉनिक Bronchitis के मरीज़ हैं, जो परमानेंट कॉम्प्लिकेशंस में रहते हैं, वो मेंटेनेंस थेरेपी पे चलते हैं और उनको ये प्रयास करना चाहिए कि स्मोकिंग, धुएँ और धूल मिट्टी जो जा रहा है उससे बिल्कुल बचें। स्पेशली आजकल जो पॉल्यूशन का मुद्दा है काफ़ी महत्वपूर्ण है, ऐसे मरीजों के लिए काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो सीओपीडी क्रॉनिक Bronchitis के मरीजों को पॉल्यूशन बहुत ही खतरनाक है, तो पॉल्यूशन से दूर रहें, बच के रहें, शुद्ध हवा लें और डॉक्टर की सलाह के अनुसार दवाइयाँ लेते रहें।
सर इसमें क्या किसी पेशेंट को क्या कोई विशेष प्रकार के योगा एक्सरसाइज वगैरह भी पे भी ध्यान देना पड़ता है कि मतलब उस पे योग, मतलब उससे भी पेशेंट क्या रिकवर कर सकता है?
डेफिनेटली योगा में जो एक्सरसाइजेज हैं, कपालभाति, ये सबसे लंग की अच्छी एक्सरसाइज होती है और डेफिनेटली योगा से फ़ायदा मिलेगा, योगा करना चाहिए।
और सर क्या इनका Bronchitis का भी बचाव के लिए क्या कोई पर्टिकुलर कोई टीका आता है, जिस तरीके से जैसे अभी कोविड से बचाव के लिए, हर बीमारी से बचाव के लिए एक प्रायर एक टीका आता है कि अगर हम ये टीका लगा लेंगे तो उससे हमें ये प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी, तो क्या Bronchitis के लिए भी कोई टीका अवेलेबल है मार्केट में कि पेशेंट लगवा लें?
क्रॉनिक Bronchitis के लिए तो कोई टीके का मतलब नहीं है, बट एक्यूट Bronchitis में जो इन्फ्लुएंजा वायरस से अगर Bronchitis होती है तो उसके लिए टीका उपलब्ध है। इन्फ्लुएंजा वैक्सीन आती है, हर साल सिंगल डोज लगानी होती है एडल्ट्स को।
जी, तो वो सर किस एज ग्रुप के लोगों को लगवाना, मतलब आ, किस एज से शुरू करते हैं?
बच्चों को भी लगता है और बड़ों को भी लगता है, और बच्चों में छः महीने के बाद से लगना शुरू हो जाता है। छः महीने से तीन साल के बीच में बच्चों को एक महीने के अंतराल पे दो खुराक दी जाती है और उसके ऊपर के बच्चों को सिंगल डोज दी जाती है।
तो सर कितने होते हैं ये टीके?
हर साल लगाना होता है।
हर साल?
हाँ, हर साल एक बार आपको लगाना पड़ेगा।
कब, मतलब जब तक, मतलब ये है कब तक लगवाना पड़ता है?
ये एडल्ट्स को भी लगता है, हर साल आपको लगाना है। जैसे बड़े हो गए, एडल्ट हो गए, तब भी आपको लगाना है।
जी, क्योंकि सर कुछ ऐसी बीमारीज होती हैं जैसे स्पॉन्ड, मतलब कुछ ऐसी होते हैं जिनके तीन टीके होते हैं, जैसे अगर हम उसकी बात करते हैं एक, अ, उम, कुछ टीके ऐसे होते हैं जो जैसे अभी अभी हमने लगवा बूस्टर डोज की बात कर रहे हैं कि मतलब अभी एक महीने में लगा, फिर उसका सेकंड डोज आपके दो महीने बाद लगता है एंड थर्ड डोज आपका आ, उसके तीन महीने या चार महीने के अंतराल पे लगता है, तो तीन लगते हैं सिर्फ।
बूस्टर डोज की बात कर रहे हैं आप। हाँ, तो
बाकी सर जैसे अभी टीके के बारे में आप एक्सप्लेन कर रहे हैं कि हर साल लगाना पड़ता है, छः महीने के जो बच्चा छः महीने का है, छः महीने बाद आप उसको लगा सकते हैं, लेकिन कुछ जैसे कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिनके टीके निर्धारित होते हैं, जैसे कुछ बीमारी ऐसी होती है कि तीन डोज लगनी है, तो जैसे अभी कोविड की ही बात करते हैं तो दो टीके लगे गए थे। ऐसे ही कुछ और बीमारियां होती हैं जिसके तीन टीके लगते हैं, तो उसमें कहा जाता है कि पहला लगवाया उसका दो महीने बाद दूसरा और चार महीने बाद तीसरा लगता है। तो क्या ऐसे ही है या हर साल प्रिकॉशनली हर साल हम इसको लगवाएं?
नहीं, हर बीमारी के टीके की शेड्यूल डिफरेंट डिफरेंट होती है और बीमारी के हिसाब से टीके की डोज तय होती है। तो इन्फ्लुएंजा की अगर स्पेशली बात करें तो इसके टीके का शेड्यूल ही है, क्योंकि इन्फ्लुएंजा वायरस अपना रूप बदलता रहता है, म्यूटेट होता रहता है, हाईली म्यूटे, म्यूटेट होता है। तो इस वजह से हर साल नए वायरस में तब्दील हो जाता है जिसके खिलाफ टीके की ज़रूरत होती है। इसलिए इन्फ्लुएंजा का जो वैक्सीन होता है हर साल आपको एक डोज लगानी पड़ेगी जो कि बदला हुआ रूप है उसके अगेंस्ट।
बाकी सर ये है कि जैसे जो टीके आपने बताए हैं तो इससे कुछ और इफेक्ट भी पड़ेंगे, मतलब आ, कुछ और बीमारियों में भी हमें राहत मिलेगी?
ऐसा नहीं है। टीके जो बनाए जाते हैं स्पेसिफिक डिजीज़ के अगेंस्ट ही फाइट करते हैं। अगर हम बात करें कि इन्फ्लुएंजा का टीका कोविड के अगेंस्ट फाइट करेगा तो ऐसा नहीं है।
बाकी सर हम चाहेंगे कि आप हमारे प्राइम टीवी के व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
आ, मैं Bronchitis के मुद्दे पे लोगों को यही सलाह दूंगा कि बच्चों को बदलते मौसम में बचा कर रखें और ठंडी चीज़ों को खाने से बचाएं, एक्सपोजर से बचाएं, जिससे उनको Bronchitis जैसी बीमारी ना हो। और जो बुजुर्ग हैं, जो क्रॉनिक स्मोकर हैं, कोशिश करें कि अपना स्मोकिंग बंद कर दें और सीओपीडी, क्रॉनिक Bronchitis जैसी बीमारियों से बचे रहें। और अगर बीमारी हो गई है तो तुरंत चेस्ट फिजिशियन को संपर्क करके प्रॉपर ट्रीटमेंट फॉलोअप में रहें।
जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो में समय देने के लिए।
धन्यवाद।
आज के प्राइम टीवी के शो Health Mantra में हमने बात की drsudhakar सिंह से, जिन्होंने हमें Bronchitis से संबंधित काफी अच्छी जानकारी दी है। उम्मीद है आपको ये जानकारी काफी पसंद आई होगी। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नए डॉक्टर के साथ में, एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक आप देखते रहिए prime TV. नमस्कार।